Hello everyone, good evening to all. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय महाकाल। आप सभी का स्वागत है Wisdom nursing coaching के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर, ऑनलाइन लाइव क्लासेस के ऊपर। जल्दी से सभी बच्चे हैं वो लाइव आ जाइएगा। और आज अपना जो सेशन है वो रहने वाला है, कल आपकी रात को नौ बजे वाली क्लास है वो बीच में बंद हो गई थी, उसी सेशंस को मैं आपको आज है वो अवेलेबल करवाने वाला हूँ। मतलब जो कल की क्लास आपके बीच में बंद हो गई थी उसी को मैं आपको पूरा कंप्लीट करके आपके सामने प्रेजेंट करने वाला हूं। तो सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक एंड शेयर करेंगे। All student, good evening to all, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय महाकाल। आप सभी का स्वागत है Wisdom nursing coaching के ऑनलाइन यूट्यूब चैनल के ऊपर। अगर आप हमारे चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ के साथ बेल आइकन को दबाएगा ताकि जो भी लाइव क्लासेस है उन सभी का नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुंच जाए। तो सभी बच्चे क्लास को शेयर करेंगे, क्लास के लाइक वाले बटन को पुट करेंगे। आज इस क्लास के अंदर मैं आपके कमेंट्स का रिप्लाई नहीं कर पाऊंगा बिल्कुल, because ये क्लास जो है वो आपकी प्रीमियम क्लास है। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं सेशन को। देखो स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। ऑल स्टेट CHO के लिए एकलव्य बैच अवेलेबल है जिसमें डेली लाइव क्लास होती है। लाइव होने के बाद रिकॉर्डेड अवेलेबल हो जाते हैं। यहाँ पे आपको हंड्रेड पेपर टेस्ट सीरीज मिलने वाली है। की पॉइंट क्लासेस अलग से मिलेंगी आपको एग्जाम टाइम के ऊपर, पीडीएफ नोट्स, टेस्ट और एक साल की वैलिडिटी के साथ में आपका ये कोर्स अवेलेबल है। आज ही wisdom nursing coaching mobile application download करिएगा और वहां से आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में याद रखिएगा, आपको अगर ज्वाइन करना है, कोई भी इंफॉर्मेशन लेनी है तो double seven three four eight zero double four nine five या फिर eight double zero five eight two zero seven eight two पे आप कॉल कर सकते हैं या व्हाट्सएप मैसेज करके आप है वो अपनी डाउट्स हैं वो क्लियर कर सकते हैं। उसके बाद में अपन बात करते हैं, देखो राजस्थान और यूपी की बात करते हैं तो यहां पे एक चीज आपको याद रखनी है भाई, यूपी वालों आपके लिए गोल्डन चांस है, जिंदगी में ऐसा चांस दोबारा नहीं मिलेगा। दो से तीन महीने में कभी भी आपकी एग्जाम हो सकती है। कंप्लीट संजीवनी बैच आपके स्टडी पॉइंट बोले तो पेपर फर्स्ट और सेकंड दोनों के अकॉर्डिंग आपका ये रहने वाला है संजीवनी बैच। पूरी कंप्लीट थ्योरी आपको मिलेगी, पूरे हंड्रेड पेपर आपको मिलेंगे, वन ईयर की वैलिडिटी आपकी रहेगी। क्रेश कोर्स आपको फ्री मिलेगा। क्या क्रेश कोर्स एग्जाम टाइम में फ्री मिलेगा? एडमिशन जल्दी से कर लीजिए, प्राइस आपकी दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए आपकी रहने वाली है। इसके लिए आपको डाउनलोड करना पड़ेगा Wisdom nursing coaching के नाम से मोबाइल एप्लीकेशन, जो आपको मिलेगी गूगल प्ले स्टोर के ऊपर आपकी मिलेगी। सेम ऐसा ही बैच rajasthan cho के लिए भी, rajasthan cho की वैकेंसी आएगी तो भाई तीन महीने के अंदर अंदर सारा प्रोग्राम हो जाएगा। तो आपके सिलेबस पे आधारित live and recorded classes, complete theory आपको मिलेगी, हंड्रेड पेपर, वन ईयर की वैलिडिटी, और यहां पे आप एडमिशन ले सकते हैं दो हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए के अंदर। डेली में सुबह दस बजे आपका यहां से टारगेट कर रहा हूं। क्या यहां से टारगेट कर रहा हूं कि सर हमारे पास में थ्योरी तो बहुत सारी पड़ी है लेकिन स्टार्ट कहां से करें, सर हमारे पास में एमसीक्यू तो बहुत सारे पढ़े लेकिन स्टार्ट कहां से करें, सर पढ़ना कहां से शुरू करें। सबसे पहला पॉइंट यही होता है कि सर सबसे पहले स्टार्ट कहां से करें। अरे स्टार्ट कहां से करना है, देखो जो rajasthan cho वाले बच्चे हैं, जो यूपी CHO वाले बच्चे हैं, ऑल स्टेट एकलव्य बैच वाले CHO वाले बच्चे, जितने भी फुल कोर्स वाले बच्चे हैं, तो उनको मैं बता देता हूं कि आपकी आज जो मॉर्निंग के अंदर क्लास हुई थी सुबह दस बजे, उसके अंदर मैंने एमसीक्यू सोल्व करवाए कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग के और क्लास नंबर एक, दो, तीन और चार के, ठीक है।
और कल की क्लास के अंदर कल सुबह 10 बजे आपकी क्लास रेडी करके आनी है आपको सीएसएन की क्लास नंबर 4, क्लास नंबर 5, क्लास नंबर 6 और क्लास नंबर 7। तो कल सुबह इन चार क्लासेस का महासंग्राम होने वाला है। मतलब सर हमें टारगेट मिल गया है कि डेली एक सब्जेक्ट उठाना है और सर बताएंगे, मैं आपको बताऊंगा डेली कौन से सब्जेक्ट और कितने नंबर की क्लास आपको पढ़नी है, क्या क्या टॉपिक्स आपको पढ़ने हैं। थ्योरी आप यहां से पढ़ के रेडी रहिएगा, क्योंकि जब थ्योरी पढ़ लेते हो और उसके बाद में एमसीक्यूज निकालते हो ना, तो कॉन्फिडेंस लेवल है वो आपका दो गुना बढ़ जाता है। और इसी की शुरुआत के साथ में अपन स्टार्ट करने वाले हैं आज की क्लास को। तो सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक एंड शेयर करेंगे। बिल्कुल good evening, good evening, good evening, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, जय महाकाल। चलिए भाई शुरुआत करते हैं आपका। कल आपकी ये क्लास नहीं हो पाई थी तो उसी को अपन आगे कंटिन्यू करते हैं। क्वेश्चंस में पूछा गया है कि which of the following vaccine is not contraindicated during pregnancy. During pregnancy कौन सी वैक्सीन कॉन्ट्राइंडिकेटेड नहीं होती है? तो आप सभी ने आंसर दिए थे कि सर यहां पे हम सभी स्टूडेंट का जो आंसर रहने वाला है वो रहने वाला है आपका टिटनस वैक्सीन। देखो आपकी जो टीटी होती है, जो टीटी वैक्सीन होती है और इसके अलावा येलो फीवर, ये दो वैक्सीन ऐसी होती हैं जो प्रेगनेंसी के अंदर कॉन्ट्राइंडिकेटेड नहीं होती, मतलब इनको अपन लगा सकते हैं, इनको क्या कर सकते हैं अपन लगा सकते हैं। यहां पे एक चीज याद रखिएगा कि सर हम यहां पे जो चीज याद रखेंगे वो रखेंगे कि टीटी की जो दो डोज लगाई जाती है, टीटी फर्स्ट डोज और टीटी सेकंड डोज। पहली डोज होती है सर वो आपकी एज सून एज पॉसिबल, जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी लगानी होती है। सेकंड सर 1 मंथ के इंटरवल पे, या फिर ऑप्शन में आपके आ सकता है फोर वीक, फोर वीक के इंटरवल पे अपन लगाते हैं। क्वेश्चन पूछा जाएगा कि टीटी की फर्स्ट डोज और टीटी की सेकंड डोज के बीच में कितना गैप होना चाहिए, तो क्या बोलेंगे सर 4 वीक का गैप कम से कम आपका होना चाहिए या फिर 1 मंथ का गैप आपका होना चाहिए। तो यहां तक आपका डाउट क्लियर हो गया होगा। सभी बच्चे भाई अपने अपने आंसर देंगे। कल आपकी ये क्लास नहीं हुई थी, क्लास बीच में बंद हो गई थी, उसी को मैं आगे आपके सामने प्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे इसलिए मैं सोचा कि इस क्लास को आपके सामने है वो प्रेजेंट करना ही चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि ऐसी कौन सी ऐसी कौन सी आपकी वैक्सीन होती है, या फिर आपसे पूछ लेता है कि लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी किससे मिलती है। यह आपसे पूछा जाएगा कि जीवन भर एक बार होने के बाद में लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी आपकी मिल जाती है, क्या इम्यूनिटी आपकी मिल जाती है यहां पे। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, जल्दी से सभी बच्चे पुट करेंगे अपने अपने आंसर, ठीक है। सभी बच्चे अपने अपने आंसर पुट करेंगे। और यहां पे अपन बात करने वाले हैं कि लाइफ लॉन्ग जो इम्यूनिटी होती है, देखो किसी भी बच्चे को कोई डाउट्स होते हैं ना तो हमारे सपोर्टिंग नंबर आपको दिए हुए रहते हैं, ठीक है। इन सपोर्टिंग नंबर्स पे आप अपने डाउट्स है वो क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। चाहे कैसा भी डाउट हो आपका, स्टडी से रिलेटेड हो, काउंसलिंग से रिलेटेड हो, कैरियर से रिलेटेड हो, या सर समझ में नहीं आ रहा जिंदगी में क्या करना चाहिए, लाइफ में कहां पे कमी हो रही है, सक्सेस कहां नहीं मिल रही है, किस वजह से सक्सेस नहीं मिल रही है, ये सारी चीजें आपको है वो हमारे सपोर्टिव पैनल पे आपको मिल जाएगी। और स्पेशली अगर आपको मेरे से सपोर्ट लेना है, मतलब मेरे से काउंसलिंग करनी है, मैं बहुत अच्छी काउंसलिंग करता हूं, एक बार करके तो देखो, जिंदगी संवर जाएगी आपकी। तो आठ सौ पांच सौ बयासी जीरो सात सौ बयासी पे व्हाट्सएप मैसेज छोड़ दो कि रोशन सर से काउंसलिंग करनी है कैरियर के रिगार्डिंग, मैं आपको एक अच्छा सजेशन दूंगा, ठीक है। और याद रखिएगा लाइफ के अंदर अगर जज्बा और जुनून एक है तो सक्सेस जरूर मिलती है, और सक्सेस तभी मिलती है जब अपना टारगेट एक होता है, डेली कंटिन्यूटी होती है, तभी सक्सेस मिलती है। एक कहावत तो सुनी होगी कि सक्सेस एक दिन में नहीं मिलती है, सफलता एक दिन में नहीं मिलती है, लेकिन एक दिन जरूर मिलती है। इसी उम्मीद के साथ आगे बढ़ते रहना है और सिलेक्शन लेना है, ठीक है। कोई भी एग्जाम छोटी बड़ी नहीं होती है, पहले जो एग्जाम मिल जाती है वही आपके लिए गोल्डन चांस है, क्योंकि जिंदगी के अंदर सबसे पहले अपने को सर मेंटली प्रेशर है वो रिलीज करना है, और मेंटली प्रेशर रिलीज कब होगा? जैसे भी आपको मिले गवर्नमेंट जॉब मिल जाए, ताकि लोगों की नजरों में, घर वालों की नजरों में आपकी इज्जत एक बन जाए। एक बार इज्जत बन गई उसके बाद में चाहे जो एग्जाम आप देते रहो, आगे बढ़ते रहो, ठीक है, कोई आपको नहीं रोकने वाला। तो जो एग्जाम पहले मिलती है उसको फाइट करो, कोई भी अपने आप में छोटी बड़ी एग्जाम नहीं होती, गवर्नमेंट जॉब गवर्नमेंट जॉब ही होती है। ओके, चलिए तो यहां पे आपका राइट आंसर क्या रहने वाला है सर? जो आपका रूबेला होता है, ठीक है, रूबेला से क्या मिलती है सर? लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी मिलती है। देखो एक चीज याद रखनी है, एक तो होता है आपका रूबेला, रूबेला की बात करते हैं तो इसको अपन क्या बोलते हैं सर? इसको अपन बोलते हैं आपका, वो बोलते हैं जर्मन मीजल्स। क्या बोलते हैं? German measles. एक होता है रूबियोला, ओला वाला वर्ड आता है, ठीक है, रूबियोला, ओला वर्ड जो आता है वो किसके लिए होता है सर? मीजल्स के लिए होता है। तो दोनों चीजें आपको याद रखनी है। राइट आंसर क्या होगा आपका? D is the right answer, मतलब रूबेला जो होती है लाइफ लॉन्ग इम्यूनिटी प्रोवाइड करती है। विटामिन डी कहां पे स्टोर होता है? बॉडी के अंदर। अगर आपसे पूछे कि जो विटामिन डी होता है वो बॉडी के अंदर स्टोर कहां होता है, जैसे ही आपने क्या किया सर, विटामिन डी लिया, अरे आपने जैसे ही विटामिन डी लिया तो विटामिन डी है वो कहां जाके स्टोर होगा, बताओ भाई, जल्दी से आंसर देंगे सभी बच्चे कि विटामिन डी जो होती है वो आपकी स्टोर कहां होती है। तो आपका राइट आंसर क्या होगा? यहां पे अगर मैं आंसर की बात करता हूं कि सर विटामिन डी जो होता है उसके स्टोरेज की बात करते हैं तो कहां पे होता है? स्किन में होता है, मसल्स में होता है, बोन मेरो में होता है, या फिर आपका लीवर एंड फैटी टिश्यूज के अंदर होता है। तो आपका राइट आंसर क्या रहने वाला है? सभी बच्चे अपने अपने आंसर देंगे, कोई किसी की टीपा टापी नहीं करेगा रे, है ना। कल ये क्लास आपकी नहीं मिल पाई थी, इसलिए मैंने सोचा कि चलो करवाई देते हैं, आपकी भी एक अच्छा आपको कंटेंट मिल जाएगा, क्योंकि क्वेश्चन बहुत अच्छे थे और रिसेंटली पेपर हुआ है उसी के ये सारे के सारे क्या हैं आपके क्वेश्चन है। तो राइट आंसर क्या होगा sir? Liver and fatty tissues के अंदर क्या होता है आपका जो विटामिन डी होता है वो क्या होता है आपका स्टोर होता है। तो right answer is the four is the right answer, liver and fatty tissue. Next question की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो कोलेरा होता है, देखो रिजर्वर जो होता है उसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है ऐसी चीज जो फैलाती है, क्या फैलाती है वो चीज आपसे पूछा है। तो कोलेरा इंफेक्शन किसके द्वारा फैलता है, जल्दी से आंसर पुट कर दीजिएगा। अब देखो अगर मैं बात करता हूं, ये आपका एक गांव है, गांव नंबर एक और गांव नंबर दो, ठीक है। और यहां पे क्या चल रही है सर? नदी चल रही है। क्या चल रही है? नदी चल रही है। गांव नंबर एक के किसी पेशेंट को क्या हो रखा है सर? कोलेरा हो रखा है। क्या कोलेरा हो रखा है? और वो यहां पे नदी के अंदर क्या करेगा सर? स्टूल पास आउट करेगा। स्टूल कैसा होगा सर? राइस वाटर स्टूल। क्या होगा?
राइस वाटर स्टूल या डायरिया देखने को मिलेगा। यहां पे पास आउट करेगा, यहां पे लोग ब्लू है पानी पानी कर रहे हैं, उनको ये नहीं पता ये ब्लू पानी कहां से होके आ रहा है, ठीक है। तो यहां पे जो लोग रहेंगे उन लोगों को क्या हो जाएगी सर, इन लोगों को भी क्या हो जाएगा आपका कोलेरा हो जाएगा। तो मैं अगर बात करूं तो यहां पे ऑप्शन के अकॉर्डिंग राइट आंसर क्या होगा सर, ह्यूमन। ह्यूमन ह्यूमन से क्या होता है आपका जो कोलेरा होता है वो क्या होता है, इंफेक्शन फैलता है, ठीक है। तो याद रखिएगा सबसे ज्यादा पानी वाटर से सबसे ज्यादा ये देखने को मिलता है, क्या वाटर से सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। और इसका रिजर्वर कौन होता है, मतलब जिसकी बॉडी में पाया जाता है, तो क्या बोलेंगे सर, ह्यूमन की बॉडी में ये पाया जाता है। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, B is the right answer आपका यहां पे रहने वाला है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं आगे। क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपकी सही सीक्वेंस पूछिए सीपीआर की, सीपीआर की जो है सही सीक्वेंस क्या रहने वाली है, जल्दी से आंसर पुट करेंगे। अरे अगर आप सीपीआर परफॉर्म करते हैं तो उसके लिए आपकी सीक्वेंस क्या रहने वाली है, जल्दी से आंसर देंगे सभी के सभी बच्चे, क्या आपका राइट आंसर रहने वाला है। देखो अगर मैं बात करता हूं यहां पे सीपीआर की, तो सीपीआर के अंदर आपकी जो सही सीक्वेंस है वो क्या रहने वाली है सर, वो रहने वाली है आपकी क्या, सीएबी। क्या रहने वाली है, सीएबी आपकी रहने वाली है। बोले तो सर क्या होता है सर, सबसे पहले कंप्रेशन आता है, देन उसके बाद में एयरवे आता है, देन उसके बाद में ब्रीथिंग आता है। तो राइट आंसर क्या होगा sir, fourth is the right answer आपका यहां पे रहने वाला है। अगर आपसे पूछे कि सीपीआर की सीक्वेंस क्या रहने वाली है, राइट कंडीशंस क्या रहेगी, किस सीक्वेंस में आप सीपीआर परफॉर्म करेंगे, तो क्या बोलेंगे sir, compression, airway and breathing के द्वारा अपन ये परफॉर्म करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया है, क्या क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन में यह पूछा गया है most sensitive, most sensitive and reliable indicator पूछा गया है, किसके लिए, अरे न्यूरोलॉजिक स्टेटस चेक करना है आपको, ठीक है। किसी भी पर्सन का क्या चेक करना है सर, हमें न्यूरोलॉजिक न्यूरोलॉजिक स्टेटस चेक करना है, ठीक है। मतलब हो रहा है उसके माथे में क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है, ये सारा सब कुछ चेक करना है, ठीक है। माथे का एग्जामिनेशन करना है एक तरह से बोला जाए तो, ठीक है। क्या करना है, न्यूरोजेनिक स्टेटस उसका चेक करना है। तो यहां पे आपका मोस्ट सेंसिटिव, सबसे सेंसिटिव और मोस्ट रिलेबल मेथड कौन सा होता है या इंडिकेटर कौन सा होता है, मतलब जिससे एक्यूरेट आपका आंसर देखने मिलेगा, एक्यूरेट पेशेंट की कंडीशन का पता लगेगा, वो कौन सा होता है। तो सर एक ही चीज ऐसी होती है जिसके द्वारा अपन है वो किसी भी पर्सन के न्यूरोजेनिक फंक्शंस को चेक कर सकते हैं, उनको अपन असेस कर सकते हैं, तो वो कौन सा होता है सर आपका, तो राइट आंसर क्या होगा भाई, सभी के सभी अपने अपने आंसर देंगे। और यहां पे राइट आंसर क्या होगा सर, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस। क्या होता है, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस, ठीक है। अच्छा यहां पे अपन क्या करते हैं, लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस की अगर मैं बात करता हूं तो यहां पे पेशेंट को वो चीज चेक करी जाती है उसके टाइम के बारे में, उसके पैलेस के बारे में और पर्सन के बारे में, मतलब वो लोगों को पहचान रहा है कि नहीं पहचान रहा, टाइम का पता चल रहा है कि नहीं चल रहा, ठीक है। तो टाइम, पैलेस और पर्सन अगर ये किसी को पता है तो पेशेंट कैसा माना जाता है सर, वो माना जाता है कॉन्शियस पेशेंट। अगर किसी पेशेंट को टाइम, पर्सन और आपके टाइम, पर्सन और पैलेस के बारे में पता नहीं होता है तो वो कैसा पेशेंट माना जाता है सर? एक तरह से अनकॉन्शियस पेशेंट की कंडीशन में अपन इंक्लूड करते हैं। तो यहां पे राइट आंसर क्या होगा? वो होगा लेवल ऑफ कॉन्शियसनेस आपका चेक किया जाता है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। हाइपोवोलेमिक शॉक के अंदर सारे के सारे साइन देखने को मिलते हैं, ऑल साइन देखने को मिलते हैं, बट एक नहीं होता है। देखो क्या कंडीशन है आपकी सर, आपका हाइपोवोलेमिक शॉक है। क्या है? हाइपोवोलेमिक शॉक की कंडीशन है। तो इसमें सारे के सारे साइन देखने को मिलते हैं, मतलब तीन साइन आपको देखने मिलेंगे, बट एक साइन आपका यहां पे गलत है, उसको आपको बाहर निकालना है। देखो हाइपोवोलेमिक शॉक का मतलब क्या हो गया सर, यहां पे क्या हो गया हाइपोवोलेमिक मतलब आपका फ्लूइड का लेवल क्या हो गया है सर, कम हो गया है, फ्लूइड का लेवल बॉडी में कम हो गया है, ठीक है। अगर आपकी बॉडी के अंदर फ्लूइड का लेवल कम हो जाता है तो क्या होता है? देखो सबसे पहले तो अपन बात करते हैं, अगर फीटस बॉडी की बात करता हूं तो टोटल बॉडी वेट का 90% फ्लूइड पाया जाता है। अगर मैं बात करता हूं आपकी न्यूबॉर्न बेबी की बात करता हूं तो सर 80% पाया जाता है। एंड अडल्ट की बात करता हूं तो कितना होता है सर आपका 60% होता है। और अगर ओल्ड पर्सन की बात करता हूं तो सर 55% होता है। लेकिन यहां पे कोई ऐसी कंडीशन नहीं दी गई है अपने को। तो देखो जब भी आपका फ्लूइड का लेवल कम होगा तो क्या क्या देखने को मिलेगा सर? ट्रेकिकार्डिया। अरे आपका हार्ट जल्दी जल्दी काम करेगा, जल्दी जल्दी काम करेगा ताकि पूरी बॉडी को ब्लड सप्लाई अच्छे से हो। हाइपोवोलेमिया की कंडीशन है मतलब बॉडी को प्रॉपर ब्लड सप्लाई नहीं पहुंच पा रही है, तो हार्ट क्या करेगा, जल्दी जल्दी काम करेगा, तो क्या होगा, ट्रेकिकार्डिया होगा, ठीक है। डिक्रीज ब्लड प्रेशर, अरे बीपी कम होगा कि नहीं होगा सर? होगा, कैसे नहीं होगा सर, बीपी तो कम होगा ही होगा। तो क्या राइट आंसर होगा? डिक्रीज आपका ब्लड प्रेशर भी देखने मिलेगा। अच्छा ब्रेडिकार्डिया देखने मिलेगा क्या सर? ब्रेडिकार्डिया तो आपका यहां पे होगा कि नहीं होगा भाई, जल्दी से आंसर पुट करो। देखो यहां पे ब्लड प्रेशर, यहां पे पल्स प्रेशर, दो चीजें आपके सामने मेंशन की गई है। एक तो किया गया है आपका ब्लड प्रेशर और एक मेंशन किया गया है क्या है आपका, वो किया गया है सर आपका कौन सा ब्लड प्रेशर और दूसरा कौन सा किया गया है आपका पल्स प्रेशर, ठीक है। तो यहां पे बताओ भाई ब्रेडिकार्डिया देखने को मिलेगा क्या सर? ब्रेडिकार्डिया पल्स रेट तो सर कम तो नहीं होनी चाहिए। अच्छा डिक्रीज पल्स प्रेशर सर ये भी कम होगा, बिल्कुल सही है, लेकिन आपका ब्रेडिकार्डिया नहीं होता है। तो हाइपोवोलेमिक शॉक के अंदर कभी भी ब्रेडिकार्डिया नहीं होता है। क्या देखने को मिलता है? ट्रेकिकार्डिया देखने को मिलता है, क्योंकि वहां पे क्या करता है आपका जो हार्ट होता है वो क्या करता है, फंक्शनिंग ज्यादा करता है। क्या करता है आपका जो हार्ट है वो क्या करता है, वहां पे फंक्शनिंग ज्यादा करता है। तो ये चीज आपको याद रखनी है कि जब भी हाइपोवोलेमिक शॉक की कंडीशन होती है तो उस कंडीशन के अंदर आपका जो हार्ट है वो जल्दी जल्दी काम करता है, ना कि क्या करता है आपको कम काम करता है, ठीक है। तो यहां पे राइट आंसर क्या होगा सर? ब्रेडिकार्डिया आपका राइट आंसर होगा। बाकी ये सही है, ट्रेकिकार्डिया होगा, बीपी कम होगी, पल्स प्रेशर कम होगा, लेकिन आपका ब्रेडिकार्डिया की जगह क्या आएगा सर? ट्रेकिकार्डिया आएगा। तो यहां पे राइट आंसर क्या होगा आपका? C is the right answer यहां पे रहने वाला है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। आपकी स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन में दिया हुआ है, क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है? क्वेश्चन में ये दिया हुआ है which of the following is the first action to be the done. किसको?
अरे कोई कोलैप्स पेशेंट है, क्या हो गया, कोई पेशेंट है वो कोलैप्स है, पेशेंट क्या है, कोलैप्स की कंडीशन में, क्या है, कोलैप्स की कंडीशन के अंदर क्या है, कोई पेशेंट है। तो उसकी अगर मैं बात करता हूं तो इस पेशेंट के अंदर सबसे पहला एक्शन आप क्या लेंगे, सबसे पहला एक्शन आप क्या लेंगे, जल्दी से आंसर पुट कर दीजिएगा। कोलैप्स की कंडीशन है, पेशेंट के अंदर कैसी कंडीशन है सर, कोलैप्स की कंडीशन है, पेशेंट कोलैप्स हो चुका है, तो उस कंडीशन में सबसे पहला आपका एक्शन क्या होने वाला है, जल्दी से सभी बच्चे अपने अपने आंसर पुट करेंगे। ये कल वाला क्लास है जो आपकी तीन क्वेश्चन होके बंद हो गई थी ना, तो मैंने सोचा ये क्वेश्चन बहुत अच्छे अच्छे हैं, तो मैंने सोचा कि ये आपको अवेलेबल करवानी ही चाहिए। तो यहां पे आपका राइट आंसर क्या होने वाला है, देखो अपन क्या करेंगे, सबसे पहले सर हम क्या करेंगे, विक्टिम को क्या बोलेंगे सर, सबसे पहले विक्टिम से अपन बोलेंगे, देन उसके बाद में अपन क्या करेंगे सर, उसके शोल्डर वाले एरिया पे टच करेंगे। ये मैंने क्वेश्चन करवाया था आपको और आपके mp nhm में ये क्वेश्चन आया हुआ भी है कि सबसे पहले क्या करेंगे, विक्टिम से अपन बोलेंगे कि भाई साहब कैसे हो, बहन जी कैसे हो, ठीक हो कि नहीं हो। अगर उनका रिप्लाई नहीं आता है तो उस कंडीशन में अपन क्या करते हैं सर, जब रिप्लाई नहीं आएगा तो उस कंडीशन में क्या करेंगे सर, शोल्डर वाले एरिया के अपन टच करेंगे और बोलेंगे भाई साहब ठीक हो कि नहीं हो। अरे बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे, बिल्कुल सर हम यहां पे बोलेंगे। बोलते हो नहीं बोलते सर, बोलेंगे, बिल्कुल बोलेंगे। आगे बढ़िएगा। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यहां पे क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपका क्या क्वेश्चन पूछा गया है, during physical examination, during physical examination आप क्या कर रहे हैं, लिसन कर रहे हैं, बोले तो सुन रहे हैं, क्या सुन रहे हैं, sound of the heart and lungs, और किसके द्वारा, स्टेथोस्कोप के द्वारा। देखो आप क्या कर रहे हो सर, हम क्या कर रहे हैं, फिजिकल एग्जामिनेशन कर रहे हैं। क्या फिजिकल एग्जामिनेशन कर रहे हो और क्या कर रहे हैं सर, हम सुन रहे हैं। क्या कर रहे हैं, अरे लिसनिंग, सुन रहे हो, क्या सुन रहे हो सर, एक तो अपन हार्ट साउंड सुन रहे हैं प्लस एक लंग्स के अंदर जो साउंड आ रही है वो सुन रहे हैं, और ये दोनों किसके द्वारा सुन रहे हैं सर, आपके स्टेथोस्कोप के द्वारा है वो आपका सुन रहे हैं। तो ये कौन से टाइप का आपका असेसमेंट होता है, तो सबको पता है सर, अगर साउंड की बात आ जाती है, साउंड सुनने की बात आ जाती है, तो वो कौन सा कहलाता है सर, आपका ऑस्कल्टेशन कहलाता है। क्या कहलाता है आपका, ऑस्कल्टेशन आपका कहलाएगा। तो यहां पे स्टेथोस्कोप के द्वारा किसी भी बॉडी पार्ट्स के अंदर आप साउंड सुन रहे हैं या फिर आप हार्ट का साउंड सुन रहे हैं, लंग्स का साउंड सुन रहे हैं, तो वो किसके अंदर आता है सर, आपके ऑस्कल्टेशन के अंदर आता है। ठीक है, क्या होगा आपका राइट आंसर सर, यहां पे हमारा राइट आंसर होगा auscultation is the right answer रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। यहां पे क्वेश्चन में पूछा गया है which part of the stethoscope more sensitive high pitch sound. अरे आपका कौन सा ऐसा पार्ट होता है जो हाई पिच साउंड के लिए मोस्ट सेंसिटिव होता है। आपका स्टेथोस्कोप आप यूज करते हैं तो स्टेथोस्कोप के अंदर ऐसा कौन सा पार्ट होता है जो क्या करता है, सबसे ज्यादा आपका साउंड कैप्चर करने का काम करता है।
मोस्ट सेंसिटिव पार्ट होता है साउंड के लिए, हाई पिच साउंड, मतलब हल्का सा भी टच करेंगे तो बहुत अच्छा साउंड आपको सुनाई देगा। अरे आपने जब ड्यूटी की थी कम्युनिटी के अंदर या कहीं पे भी आपने हॉस्पिटल के अंदर ड्यूटी की थी नर्सिंग टाइम पे, तो अपन क्या करते थे, स्टेथोस्कोप यूज करते थे, ठीक है, स्टेथोस्कोप यूज करते थे। तो उसका जो डायफ्राम वाला पार्ट होता था, जो डायफ्राम वाला पार्ट होता था उसके पास में अपन क्या रख देते थे सर, मोबाइल फोन रख देते थे, ठीक है, और मोबाइल फोन रख के अपन गाना चला देते थे इसके अंदर, ठीक है। इसके अंदर गाना चला दिया, बोले तो सर एक ईयरफोन के जैसा काम करता था। क्या ईयरफोन के जैसा काम करता था? ईयरफोन क्या करती है सर, जो कम म्यूजिक होता है उसको हाई पिच में क्या करती है, आपके सामने रिप्रेजेंट करती है, ठीक है। तो वैसे ही क्या करता है, जो डायफ्राम होता है उसके पास में अपन फोन को रख देते हैं और गाने चल रहे हैं तो वो क्या करेगा, उस साउंड को बहुत ज्यादा कैप्चर करेगा और अपने पास तक है उसको हाई पिच में है वो आपका डिलीवर करेगा। तो राइट आंसर क्या होगा सर, डायफ्राम वाला पार्ट होता है, ऐसे गोल गोल पार्ट देखा है कि नहीं देखा, जिसके पास में ऑफ ऑन करने का भी ऑप्शन होता है, ऐसे घुमाते हैं, ठीक है। तो इसको अपन क्या बोलते हैं, डायफ्राम वाला एरिया अपन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, क्या क्वेश्चन पूछा गया है, which of the following isolation precautions, कौन सी आइसोलेशन प्रिकॉशन यूज करेंगे किसके अंदर, अगर पेशेंट क्या है आपका ट्यूबरक्लोसिस का है। देखो पेशेंट क्या है आपका सर, ट्यूबरक्लोसिस से अफेक्टेड है या ट्यूबरक्लोसिस से रिलेटेड है पेशेंट आपका, तो इसके अंदर कौन सा आइसोलेशन प्रिकॉशंस आप यूज करेंगे ये आपको बताना है। देखो इसके अंदर आपको क्वेश्चन को घुमा के पूछ लिया है, इसमें मेन चीज क्या पूछी है कि मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है, ट्यूबरक्लोसिस का मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है, मतलब ट्यूबरक्लोसिस आपकी फैलती कैसे है, ठीक है। अब आपकी ट्यूबरक्लोसिस अगर आपको फैलने का पता है तो उसका रोकने का भी पता आप लगा सकते हैं, लेकिन एग्जामिनर ने थोड़ा सा घुमा दिया अपने सर को, क्या बोला है कि भाई सबसे पहले तो आपको यह पता होना चाहिए कि ट्यूबरक्लोसिस का मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है, ये ट्रांसमिट कैसे होती है। अगर आपको यह पता है कि ट्रांसमिट कैसे होती है तो आप आंसर भी दे दोगे कि सर इसके अंदर कौन सा आइसोलेशन प्रिकॉशंस है वो अपन यूज करेंगे। तो अगर आपको इसका फैलने का पता है तो सर हम इसको रोकने का भी लगा लेंगे। तो मोड ऑफ ट्रांसमिशन क्या होता है सर, ट्यूबरक्लोसिस जो होती है एक पर्सन से दूसरे पर्सन के अंदर ट्रांसफर होती है, किसके द्वारा, बाय द एयर. क्या होती है सर, बाय द एयर. तो क्या होगा सर, एयरबॉर्न प्रिकॉशंस है वो अपन क्या करेंगे यहां पे यूज करेंगे, लाइक मास्क, लाइक मास्क, ठीक है। तो एयरबॉर्न प्रिकॉशंस है सर, क्या करेंगे यहां पे अपन यूज करेंगे। बोले तो कौन सा आइसोलेशन करेंगे पेशेंट का सर, यहां पे एयरबॉर्न वाला जो आइसोलेशन है वो करेंगे, क्योंकि ट्यूबरक्लोसिस का जो मोड ऑफ ट्रांसमिशन होता है वो किसके द्वारा होता है आपका सर, एयर के द्वारा आपका देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं, स्क्रीन के ऊपर क्वेश्चन में पूछा गया है। देखो मैंने आपको एग्जाम से एक दिन पहले ये फॉर्मूला बताया था कि एक एडल्ट है, एडल्ट के अंदर बॉडी मास इंडेक्स क्या है, लेस देन, अरे बॉडी मास इंडेक्स क्वेश्चन में पूछा जाएगा बीएमआई, बीएमआई, बीएमआई की फुल फॉर्म क्या होती है, तो क्या बोलेंगे सर, बॉडी मास इंडेक्स। क्या बोलेंगे सर, बॉडी मास इंडेक्स इसको बोलेंगे, बॉडी मास इंडेक्स इसको अपन बोलेंगे, ठीक है। अच्छा यहां पे दिया हुआ है कि वेट 18.5 केजी मीटर स्क्वायर से क्या है, कम है, क्या है, कम है, तो आपका कौन से टाइप का यहां पे है वो कैटेगरीज में उसको इंक्लूड किया जाएगा। तो मैंने आपको चारों की चारों कैटेगरी यही बताई थी, ऐसी की ऐसी कैटेगरी मैंने आपको बताई थी, एग्जाम से एक दिन पहले ही मैंने आपको ये एक कैटेगरी बताई थी और सारी की सारी कैटेगरी मैंने अच्छे तरीके से बताई थी। तो देखो अगर अपन बात करते हैं, एक तो होता है आपका सर वो होता है नॉर्मल वेट। देखो अंडर वेट तो आंसर तो होगा सर 18.5 केजी मीटर स्क्वायर से ज्यादा है, सॉरी कम है। सभी बच्चे अपने अपने आंसर देना भाई, विजडम के साथ विश्वास बना के रखना, ठीक है, विजडम बहुत आगे लेके जाएगा। लेस देन 18.5 केजी मीटर स्क्वायर, ठीक है, ये तो किसमें आ गया सर अंडर वेट, राइट आंसर भी ये हो गया। अच्छा नॉर्मल वेट सर 18.5 केजी से लेके अगर 24.9 केजी मीटर स्क्वायर होता है तो सर ये आपका नॉर्मल होता है। अच्छा ओबेसिटी बोले तो सर ओबेसिटी आपका हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका 25 केजी से लेके उनतीस पॉइंट, सॉरी ओवरवेट, ओवरवेट होगा, ओबेसिटी आएगी यहां पे ना। चलिए ओवरवेट की बात करते हैं तो ओवरवेट किसके अंदर आएगा सर, ओवरवेट आएगा आपका 25 केजी से लेके 25 केजी से लेके 29.9 केजी, सॉरी 29.5 केजी किसमें आएगा सर आपका मीटर स्क्वायर के अंदर क्या आएगा सर आपका ओवरवेट आएगा। ओबेसिटी आपकी सर अगर आपका वेट है वो क्या है 30 केजी, 30 केजी मीटर स्क्वायर से ज्यादा है तो वो ओबेसिटी के अंदर आता है। यहां पे राइट आंसर क्या होगा, D is the right answer आपका रहने वाला है। तो ये सारे के सारे ऑप्शन है वो मैंने आपको अच्छे तरीके से बताए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। एनर्जी क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, energy is store in the body. आपकी जो एनर्जी होती है वो बॉडी में कहां स्टोर होती है, जल्दी से आंसर पुट करेंगे। एनर्जी आपकी बॉडी में कहां स्टोर होती है, मसल्स के अंदर होती है, लिगामेंट्स में होती है, टेंडन्स में होती है, या फिर आपकी किसमें होंगी, एडिपोज टिश्यूज के अंदर। कल सुबह 10 बजे की क्लास है, कल सुबह 10 बजे यूपी CHO जो क्लास है, देखो इसके अंदर यूपी CHO, rajasthan CHO, एकलव्य वाले बैच और फुल कोर्स वाले, ठीक है, इन सभी बच्चों को याद रखना है सीएचएन की क्लास नंबर 4, 5, 6 और 7 की थ्योरी पढ़ के आना है, ठीक है। जैसा आज मैंने करवाया था वैसे ही कल भी अपन आगे कंटिन्यू करेंगे। तो सर मैं आपको यहां पे एक टारगेट दूंगा डेली। वो बोलते हैं ना कि सर बच्चे बेच तो ज्वाइन कर लेते हैं, सर हमने बेच तो ज्वाइन कर लिया लेकिन समझ में नहीं आ रहा स्टार्ट कहां से करें। अरे मैं आपको बताऊंगा स्टार्ट कहां से करना है। स्टार्ट आपको यहां से करना है, कहां से करना है, कम्युनिटी से सबसे पहले स्टार्ट करना है। और टेंशन मत लीजिएगा, 2 से 3 महीने में सारा सब कुछ कवर करवा दूंगा और 2022 में सबसे ज्यादा सिलेक्शन विजडम से ही होंगे, देख लेना, ठीक है। चलिए भाई आपका यहाँ पे राइट आंसर क्या रहने वाला है सर, एडिपोज टिश्यूज के अंदर क्या होती है आपकी बॉडी, क्या होती है उसकी जो एनर्जी है वो क्या होती है, स्टोर होती है। राइट आंसर क्या होगा, 3 is the right answer. Next question की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपका यहां पे क्वेश्चन पूछा गया है, मैंने ये क्वेश्चन करवाया था आपका, ठीक है। एज पर आईसीएमआर की अगर अपन बात करते हैं तो इसके अकॉर्डिंग आपकी डोज पूछी गई है किसकी, फोलिक एसिड सप्लीमेंट की। क्या अरे आपका जो फोलिक एसिड जो सप्लीमेंट होता है उसकी डोज पूछी गई है और किसके अंदर पूछी गई है? प्रेग्नेंट वुमेन के अंदर। क्या? अरे प्रेग्नेंट महिला के अंदर इसकी डोज क्या होती है? जल्दी से आंसर पुट कर दीजिएगा। फोलिक एसिड सप्लीमेंट की डोज क्या होगी किसके अंदर? आपकी प्रेग्नेंट महिला के अंदर। तो आपका राइट आंसर क्या रहने वाला है? एक गर्भवती महिला है जिसके अंदर आपको फोलिक एसिड की जो है डोज देनी है, रिकमेंडेड करनी है। तो अकॉर्डिंग टू आईसीएमआर आपकी यहां पे है वो क्या डोज रहने वाली है? जल्दी से सभी बच्चे राइट आंसर पुट करेंगे। ये मैंने एग्जाम से एक दिन पहले बताया था आपका। तो राइट आंसर क्या होगा यहाँ पे? मैक्सिमम बच्चों के जो आंसर है वो क्या है यहाँ पे? D is the right answer. क्या होता है सर? 500 माइक्रोग्राम। क्या होती है? 500 microgram is the right answer. यहां पे आपका राइट आंसर फोर्थ रहने वाला है। ठीक है, चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे अपन आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन पे पूछा गया है सर्जिकल ओपनिंग। आपको क्या करना है? एक ओपनिंग बनानी है। मैंने कल भी ये चीज बताई थी आपको, ओपनिंग करनी है और ओपनिंग कहां पे करनी है सर? स्टोमक के अंदर। कहां करनी है? स्टोमक के अंदर आपको ओपनिंग करनी है। तो देखो यहां पे दो चीजें आपको देखने को मिलेंगी। देखो एक तो टर्म आती है कि आपको कोई ओपनिंग करनी है। देखो एक तो आती है ओपनिंग करनी है और एक आती है रिमूव करना है। ये दोनों एक दूसरे से बहुत रिलेटेड है, इनको समझना बहुत जरूरी है। देखो जहां पे भी ओपनिंग वर्ड आता है तो क्या होता है सर आपका वो देखने को मिलता है आपका, क्या देखने को मिलता है भाई आपका सर? वो देखने को मिलता है स्टोमा या स्टोमी देखने को मिलता है। ठीक है, अगर आपकी रिमूवल की बात आती है तो उस वर्ड के लास्ट में क्या लिखा होता है सर? एक्टोमी। क्या एक्टोमी वर्ड ऐड होता है। ठीक है, तो यहां पे स्टोमक के अंदर आप क्या कर रहे हैं? फीडिंग के लिए एक आर्टिफिशियल क्या बना रहे हैं? ओपनिंग बना रहे हैं, एक सर्जिकल ओपनिंग बना रहे हैं। कहां पे? स्टोमक के अंदर। तो उसको अपन क्या बोलेंगे सर? उसको अपन बोलेंगे गैस्ट्रोमी। क्या? गैस्ट्रोमी बोलेंगे। क्या बोलेंगे उसको? गैस्ट्रोमी बोलेंगे। ठीक है, तो मैंने बताया आपको कि स्टोमी वर्ड जहां पे यूज करते हैं मतलब ओपनिंग और रिमूवल के टाइम गैस्ट्रेक्टोमी। तो कई बच्चे जो गैस्ट्रेक्टोमी आंसर कर रहे हैं उनका गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि यहां पे ये रिमूव की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? रिमूव की बात कर रहा है। और यहां पे ओपनिंग की बात कर रहा है। किसकी बात कर रहा है? ओपनिंग की बात आपकी कर रहा है। तो ये भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। भाई देखो याद रखिएगा यहाँ पे यूपी संजीवनी बैच जल्दी से ज्वाइन कर लो। यूपी वाले आपके पास में बहुत कम टाइम है और 2022 की सबसे बड़ी वैकेंसी है, उसके बाद पता नहीं कब आएगी, नहीं आएगी, सीसीएच के साथ में आएगी या नहीं आएगी, विदाउट सीसीएच आएगी या नहीं आएगी, या फिर जीएनएम वालों को लेंगे कि नहीं लेंगे, आपको उस चीज का वेट नहीं करना है। अरे अगले साल का वेट करना ही नहीं है सर, हमें तो अगले साल का वेट करना ही नहीं है, हमें तो इसी साल में सिलेक्शन लेना है, हमें तो इसी साल में और इसी वैकेंसी में, अगली वैकेंसी के बारे में हम बिल्कुल सोचेंगे नहीं, माइंड में ही नहीं लेके आएंगे कि हमारा सिलेक्शन नहीं होगा तो अगली बार हो जाएगा, इस बार नहीं होगा तो अगली बार हो जाएगा। ये माइंड में लानी ही नहीं है आपको बात, ये माइंड में घुसाना ही नहीं है इस चीज को। तो अगर आप इस चीज को नहीं घुसाना चाहते तो जल्दी से विजडम को ज्वाइन कर लो, एप्लीकेशन डाउनलोड करो, बैच को ज्वाइन करो। तीन हजार रुपए कोई बड़ी रकम नहीं है, लेकिन आपको हर महीने चालीस से पचास हजार रुपए मिलेंगे ना, वो बहुत बड़ी रकम हो जाएगी। चालीस से पचास हजार रुपए हर महीने, और ये लाइफ टाइम रहेंगे। क्या रहेंगे आपके? लाइफ टाइम रहेंगे, ये लाइफ टाइम रहेंगे। और ये आप कितने दिन तक दे रहे हो सर? एक साल के लिए तो दे रहे हैं, लेकिन आप यहां पे लाइफ टाइम रहोगे। क्या रहेंगे सर? हम यहां पे लाइफ टाइम आपके सामने ये रहने वाला है। चलिए भाई नेक्स्ट अपन बात करते हैं।
तो ये क्या रहने वाला है सर, लाइफ टाइम आपको 40 से 45 हजार रुपए मिल रहे हैं। बाकी जो बच्चे सोचते हैं ना कि सर हम तो खरीद ही नहीं सकते, अरे घर वाले कभी किसी को मना नहीं करते हैं, क्योंकि घर वालों ने अगर आपको 4-5 लाख रुपए लगा के नर्सिंग करवाई है ना, तो 3000 रुपए के लिए और अपनी नौकरी के लिए, सक्सेस के लिए कोई मना नहीं करता है, कोई घर वाला मना नहीं करेगा। बस अपने मन से आप क्या करते हो, ये सोचते हो कि सर मैं तो केवल और केवल यूट्यूब की क्लासेस से सिलेक्शन लूंगा। अरे माना कि यूट्यूब की क्लासेस सिलेक्शन होता है, लेकिन वो सिलेक्शन तब होता है जब आप 2-3 अटेम्प्ट दे देते हो, तुक्का लगाते हो, तुक्का भिड़ जाता है, तब होता है वो। फर्स्ट अटेम्प्ट के अंदर आप नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होना जरूरी है। माना कि कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो डायरेक्टली पूछे जाते हैं, लेकिन कई क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो थ्योरी में से ही बनते हैं, वो डायरेक्टली किसी भी गाइड से नहीं आते हैं भाई। और यही चीज मैं आपको बार बार समझाने की कोशिश कर रहा हूं। तो यहां पे आप जैसे यूपीसीएचओ या किसी भी CHO बेच में जाएंगे तो वहां पे कम्युनिटी हेल्थ नर्सिंग की क्लासेस आपको दिखेंगी, और उसमें से कल सुबह आपकी रहने वाली है क्लास नंबर 4, 5, 6 और 7 के एमसीक्यूज, ठीक है। तो बस मिस मत करना, जल्दी से फोन उठाओ और ज्वाइन कर लो। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि आपका यहां पे नेचुरल पीएच के बारे में पूछा गया है। क्या देखो आपका जो पीएच होता है अगर उसकी अपन बात करते हैं तो एक तो होता है नेचुरल वैल्यू होती है। क्या होती है? एक नेचुरल वैल्यू होती है, एक होती है आपकी एसिडिक वैल्यू होती है, और एक होती है आपकी एल्कलाइन होती है। तो यहां पे नेचुरल पूछा गया है, तो नेचुरल में क्या आएगा सर आपका, अगर आपका पीएच लेवल कितना है 7 है तो क्या होगी सर, नेचुरल होगी। 7 से कम है तो एसिडिक होगी, और 7 से ज्यादा है तो कैसा होगा, नेचुरल एल्कलाइन होगा। तो यहां पे राइट आंसर क्या होगा, वो होगा sir A is the right answer आपका रहेगा। अगर आपका पीएच का लेवल 7 है तो ये कैसा होता है सर, नेचुरल होता है, ना तो एसिडिक होता है ना एल्कलाइन होता है। अगर पीएच लेवल 7 से कम होता है तो एसिडिक होता है, 7 से ज्यादा होता है तो कैसा होता है सर, एल्कलाइन देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं स्क्रीन के ऊपर। यहां पे क्वेश्चन में पूछा गया है which of the following is anti platelet drugs. Anti platelet drugs, देखो प्लेटलेट ड्रग्स कौन सी आती है सर, प्लेटलेट्स ड्रग्स वो आती है जो क्या करती है सर, क्लोट बनाने का काम करती है। क्या, क्लॉट बनाने का काम करती है। और एंटी प्लेटलेट्स ड्रग्स वो आती हैं, वो क्या काम करती हैं सर, ये काम करती है क्लॉट नहीं बनाती है। क्या, क्लॉट नहीं बनाती है। तो ऐसी कौन सी मेडिसिन है जो आपकी क्लॉट नहीं बनाती है? यहां पे आपका राइट आंसर क्या रहने वाला है? तो सर यहां पे एक मेडिसिन है जिसका नाम क्या है भाई, सर यहां पे एक मेडिसिन है जिसका नाम क्या है सर, उसका नाम है आपका एस्प्रिन। अरे एस्प्रिन जो होती है वो कैसी ड्रग्स होती है, एंटी कोगुलेंट आपकी ड्रग होती है, बोले तो एंटी प्लेटलेट ड्रग्स होती है। अगर आप इसको लो डोज में काम में लेते हो तो लो डोज में सर इसको अपन एंटी प्लेटलेट का काम करवा सकते हैं, और अगर आप इसको हाई डोज में काम ले रहे हैं तो सर हम इसको पेन किलर के रूप में भी काम में ले सकते हैं। अरे आपने देखा होगा ना, महिलाएं जो होती हैं, महिलाएं जो होती हैं वो सबसे ज्यादा एस्प्रिन यूज करती हैं, और इसी वजह से इसी वजह से महिलाओं में एमआई की कंडीशन कम से कम देखने को मिलती है, क्योंकि वो ऑलरेडी क्या कर रही है सर, एस्प्रिन को यूज कर रही है। जैसे ही सर में दर्द हुआ, पहले बोलते थे ना नीले पत्ते वाली दवा। क्या बोलते थे सर? नीले पत्ते वाली दवा हम रखते हैं, इससे जल्दी से आराम आता है। अरे वो एस्प्रिन थी। क्या थी? एस्प्रिन थी। और इसी वजह से जो गर्ल्स होती है, जो महिलाएं होती है, वो ज्यादा एस्प्रिन यूज करती है। तो comparison to male and female की बात करते हैं तो एमआई के चांसेस मेल में ज्यादा होते हैं, फीमेल में कम होते हैं, बिकॉज वो क्या करती है सर, वो क्या करती है, एस्प्रिन का ज्यादा यूज करती है, जिसकी वजह से उनके ब्लड में क्लॉट कम से कम बनता है। समझ में आया ना कहानी? चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के सामने। एक पेशेंट है जो जिसने क्या कर लिया, एस्पायरेट कर लिया, क्या फॉरेन बॉडी। अरे फॉरेन बॉडी कोई कोई भी आपका पर्टिकुलर चीज या कोई भी सब्सटेंस है किसी पेशेंट ने एस्पायरेट कर लिया, ठीक है। अब एस्पायरेट कर लिया और वो क्या कर लिया, उसके एयरवे के अंदर चला गया। तो सबसे पहले आप उसके एयरवे को ओपन करने के लिए क्या एक्शन लेंगे, जल्दी से आंसर पुट कर दीजिए भाई। एक पेशेंट है जिसने क्या कर लिया, कोई भी फॉरेन बॉडी उसके एयरवे में चला गया, एस्पायरेट कर गया। अब वहां पे वो कौन सा एक्शन लेगा, यहां पे एक्शन कौन सा लेगा, किसके रिगार्डिंग, एयरवे को ओपन रखने के लिए या एयरवे को क्लियर करने के लिए, ओपन रखने के लिए कौन सा सबसे पहला यहां पे एक्शन लेगा। तो सर एक ऑप्शन यहां पे हमारे अकॉर्डिंग सही बैठता है जिसका नाम क्या होता है, जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर। क्या करता है, जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर क्या करेगा आपका यहां पे करेगा, जिसकी वजह से आपका एयरवे है वो ओपन हो जाएगा। आगे की क्लासेस में आपको इसकी मैं इमेज भी दिखा दूंगा। जॉ थ्रस्ट मैन्यूवर जो होता है वो क्या करता है यहाँ पे यूज करता है, जिसकी वजह से आपके एयरवे को क्या कर सकते हैं अपन ओपन कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने हजार बार ये क्वेश्चन करवा दिया है। ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट, जिसे अपन बात करते हैं प्लेसेंटा। मैंने बोला था ना प्लेसेंटा का क्वेश्चन पूछा जाएगा और पूछा गया था कि आपको इसको किसके अंदर डिस्कार्ड करते हैं, कौन से बैग में डिस्कार्ड करेंगे। तो भाई ये तो इजी सा चिल्लर सा क्वेश्चन है, सभी अपने अपने आंसर दे ही देंगे। तो यहां पे अगर मैं बात करता हूं आपकी ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट प्लेसेंटा जो होती है उसको अपन कहां पे डिस्पेज करते हैं या फिर कहां पे उसको डिस्कार्ड करते हैं, कौन से बैग में डालते हैं। तो देखो ब्लू की बात करते हैं तो ब्लू में अपन क्या डालते हैं सर, कांच डालते हैं। यहां पे सर हम चुभने वाली चीजें डालते हैं सर, यहां पे हम प्लास्टिक डालते हैं, क्या डालते हैं, प्लास्टिक डालते हैं। और येलो, येलो के अंदर क्या डालते हैं सर, आपके जितने भी एनाटॉमिकल वेस्ट होते हैं जैसे आपकी प्लेसेंटा। तो राइट आंसर क्या होगा आपका, A is the right answer आपका यहां पे रहने वाला है। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है कि which which of the following is not not a biomedical waste management method। इनमें से कौन सा बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट का मेथड नहीं है, क्या आपका राइट आंसर रहने वाला है। जल्दी से आंसर पुट करेंगे कि इनमें से कौन सा जो मेथड है वो बायो बायोमेडिकल वेस्ट मैनेजमेंट के अंदर नहीं आता है। तो देखो आपको याद सुना होगा, आपने नाम सुना होगा कि सर जो प्लास्टिक वाला बैग होता है, बोले तो सर रेड वाला जो बैग होता है उसके अंदर जितने भी सब्सटेंस होते हैं उनको अपन क्या करते हैं सर, अपन रिसाइकलिंग करते हैं। रिसाइकलिंग किसके द्वारा करेंगे सर, अपन ऑटोक्लेव करेंगे या स्टरलाइजेशन करेंगे, तो ये तो सर होता ही होता है। अच्छा येलो वाले को क्या करते हैं सर, येलो वाले को अपन इंसिनरेशन करते हैं, लेकिन आपका मिलिंग किसके अंदर आता है सर, किसी में भी नहीं आता है। तो राइट आंसर क्या होगा सर, चार is the right answer, four is the right answer, D is the right answer. ये तीनों के तीनों मेथड किसमें आते हैं सर, आपके बीएमडब्ल्यू के अंदर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा सर? हमारा राइट आंसर यहाँ पे होगा D is the right answer. चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। स्क्रीन के ऊपर पूछा गया है, यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है डिस्चार्ज प्लानिंग कब स्टार्ट हो जाती है? अरे पेशेंट की डिस्चार्ज की जो प्लानिंग है वो कब स्टार्ट हो जाती है कि उसको डिस्चार्ज करना है, डिस्चार्ज प्लानिंग कब स्टार्ट हो जाती है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और हजारों बार रिपीट हो चुका है कि आपका एक पेशेंट है, अभी अभी एडमिट हुआ है, तो उसकी डिस्चार्ज की प्लानिंग है वो कब स्टार्ट हो जाती है। आपको यहां पे आपका राइट आंसर पुट करना है। सभी बच्चों को अपने अपने आंसर देने हैं। देखो जिंदगी के अंदर टारगेट बड़ा रखो, कोई टीचर छोटा बड़ा नहीं होता है, टीचर वो होता है जो सिलेक्शन दिलाता है। और माना कि अभी विजडम का लेवल बहुत कम है, बोले तो स्टूडेंट बहुत कम है, सब्सक्राइबर भी बहुत कम है, बट एक दिन ऐसा आएगा, एक दिन ऐसा आएगा कि विजडम का जो नाम है ना वो इंडिया के हर एक कोने में, ठीक है, आउट ऑफ इंडिया तो छोड़ो कोई बात नहीं, अपन तो केवल देश वाले लोगों को पढ़ा ले वही बहुत है, ठीक है। अरे इंडिया को पढ़ा ले वही बहुत है, इंडिया से बाहर तो चैनल तो वैसे भी ग्रो कर जाता है, क्योंकि अगर एक बार यूट्यूब यूट्यूब पे वीडियो आ जाता है तो बंदा देख ही लेता है। तो इंडिया से बाहर जो होते हैं वो एक्चुअल में नहीं होते हैं, वो एक तरह से पैसे लगा के व्यूज लेने वाले काम होते हैं, ठीक है। इंडिया से बाहर पैसे लगा के व्यूज लेने वाले काम होते हैं, ठीक है। मतलब आपने अपनी वीडियो पे पैसा लगाई और इंडिया के बाहर उन लोगों को दिखेगा वीडियो और आपको व्यूज आएगा और कुछ नहीं आएगा, ठीक है। और मैं तो ये मानता हूं कि एक दिन ऐसा आएगा, और मेरा टारगेट ये है कि दो हज़ार पच्चीस, 2025 तक, 2025 दिसंबर तक मेरा टारगेट ये है कि जिस दिन 2026 और जनवरी, 1 जनवरी की बात होगी, उस दिन विजडम इंडिया के हर एक कोने तक, इंडिया के हर एक नर्सिंग स्टूडेंट तक, हर एक मेडिकल स्टूडेंट तक है वो पहुंच जाएगा। और इसके लिए चाहे मेरे को दिन रात एक करना पड़े, चाहे विजडम की पूरी टीम को दिन रात एक करना पड़े, लेकिन वो जरूर करेंगे। इस मौके को कभी नहीं गंवाएंगे। क्योंकि जिंदगी में देखो क्या होता है, अगर आप में जज्बा और जुनून है, मैं हर बार बोलता हूं जज्बा और जुनून है, और कुछ करने कर कुछ कर कुछ गर, आपके जनरली कुछ टारगेट है, कुछ करने की उम्मीद है आपके अंदर, कुछ करने के सपने हैं आपको, तो आप जरूर करेंगे। और उसके लिए कंटिन्यूटी चाहिए होती है, और मैं आपकी कंटिन्यूटी कभी ब्रेक नहीं होने देता हूं। और विजडम एक ऐसा चैनल है जो हर एक स्टूडेंट के दिल की सुनता है, हर एक स्टूडेंट के मन की बात सुनता है कि उसको कैसी स्टडी की नीड है, और वो ही स्टडी विजडम करवाता है हमेशा। वरना तो हम भी ये करवा सकते हैं ना आपको, हमारे मन से कुछ भी लाके आपको पढ़ा के चले जाओ। नहीं रे, बच्चों का दिल खुश तब होता है जब उनके अकॉर्डिंग स्टडी होती है। उनको ये फील होना चाहिए कि हम ऑनलाइन में नहीं पढ़ रहे हैं, ऑफलाइन में पढ़ रहे हैं। और यही फील क्या करवाता है, विजडम आपको करवाता है। तो सभी बच्चे एक बार क्लास को लाइक एंड शेयर करेंगे। चलो भाई स्टार्ट करते हैं। तो यहां पे राइट आंसर क्या होगा सर? जब आपका एडमिशन हो जाता है, क्या, अरे ये डिस्चार्ज की जो प्लानिंग है वो कब हो जाती है? ड्यूरिंग एडमिशन स्टार्ट हो जाती है। कब? ड्यूरिंग एडमिशन आपकी स्टार्ट हो जाती है। राइट आंसर क्या होगा आपका? Second is the right answer. During admission ये आपका स्टार्ट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है एक यहां पे देखो क्वेश्चन कितना प्यारा है और कितने अच्छी तरीके से इसकी लैंग्वेज को बनाया है, आप इसको चुटकियों में हल कर सकते हो, लेकिन लैंग्वेज देखो कितनी प्यारी बनाई है। क्वेश्चन में घुमा दिया है कि एक पेशेंट है जिसको आपको क्या करना है, एक पेशेंट है जिसके रेडियल आर्टरी के अंदर, एक पेशेंट है जिसकी रेडियल आर्टरी के अंदर क्या, रेडियल आर्टरी के अंदर आपको क्या लगाना है सर, कैथेटर लगाना है। रेडियल आर्टरी में आपको क्या लगाना है, कैथेटर लगाना है। लेकिन कैथेटर लगाने से पहले आपको क्या करना है, अल्नार आर्टरी का क्या करना है सर, टेस्ट करना है, उसकी पेटेंसी चेक करनी है। तो भाई अल्नार आर्टरी को आप जब भी चेक करते हो, उसकी पेटेंसी चेक करते हैं, तो कौन सा टेस्ट करते हैं सर, आपका एलन टेस्ट करते हैं। यहां पे एबीजी के बारे में नहीं दिया है, यहां पे एबीजी के बारे में नहीं पूछा है, क्वेश्चन को घुमा दिया, क्वेश्चन वही है, बस थोड़ी सी लैंग्वेज के अंदर ऐड कर दिया कैथेटर वर्ड, क्या यूज कर दिया, कैथेटर लगाना है आपको। तो क्वेश्चन में दिया हुआ है कि आपकी जो रेडियल आर्टरी होती है उसके अंदर आपको कैथेटर लगाना है, लेकिन उससे पहले अल्नार आर्टरी की पेटेंसी चेक करनी है, तो उसके लिए अपन कौन सा टेस्ट परफॉर्म करते हैं, तो क्या बोलेंगे सर, एलन टेस्ट करते हैं। चलो समझ में आया कि नहीं आया, बिल्कुल चिल्लर सा क्वेश्चन था, क्वेश्चन आपको समझ में आ गया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। यहां पे क्वेश्चन पूछा गया है कि आपका during endotracheal intubation tube place into the, अरे भाई जो आपका एंडोट्रेकियल, आपकी क्या करते हैं सर, एंडोट्रेकियल, एंडोट्रेकियल आप इंट्यूबेशन कर रहे हैं, मतलब जब आप अपने ट्रेकिया के अंदर क्या डाल रहे हैं सर, ट्यूब डाल रहे हैं, ट्यूब डाल रहे हैं, तो वो आपकी ट्यूब कहां डाली जाती है सर, सिंपल सी बात है, वो डाली जाती है ट्रेकिया के अंदर, ठीक है। ट्रेकिया को अपन क्या बोलते हैं सर, विंड पाइप भी बोलते हैं, क्या बोलते हैं आपका, विंड पाइप भी बोलते हैं। ट्रेकिया के अंदर सर 16 से 20 क्या होती है, सी शेप रिंग होती है, क्या होती है, सी शेप रिंग पाई जाती है। तो राइट आंसर क्या होगा sir, C is the right answer, 3 is the right answer. Next question की अपन बात करते हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। एक पेशेंट है, देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है, समझने की कोशिश करना, चुटकियों में हल कर दोगे। क्वेश्चन में पूछा गया है कि एक पेशेंट है, इफ ए क्लाइंट, एक क्लाइंट है जिसको डायग्नोसिस हुआ है और डायग्नोसिस, ठीक है, diagnose to be the dehydrate on admission for surgery, उसको सर्जरी के लेके जाना है, तो IV fluid admission should be start during which of the following period. देखो एक पेशेंट है जिसको आपको क्या करना है, सर्जरी के लिए लेके जाना है, क्या सर्जरी के लिए लेके जाना है, और उसमें कंडीशन क्या है, डायग्नोसिस हुआ है कि उसके अंदर क्या है, डिहाइड्रेट वाली कंडीशन है, तो आपका जो आईवी फ्लूइड है वो कौन से पीरियड में स्टार्ट करना है। अरे गुरुजी ये तो हमें आता है, चुटकियों में हमने सोल्व भी कर दिया, सबने आंसर भी दे दिया, क्या दे दिया सर, देख लो यहाँ पे पेशेंट को अपन सर्जरी के लिए लेके जाने वाले थे, लेकिन उसका डायग्नोसिस हो गया कि भाई उसके अंदर तो पानी की कमी हो गई है, तो भाई पानी की कमी हो गई, अभी ऑपरेशन तो नहीं हुआ ना सर, नहीं हुआ तो ऑपरेशन से पहले ही क्या लगा देंगे अपन, आईवी फ्लूइड लगा देंगे। तो क्या राइट आंसर होगा सर, वो लगा देगा अपन प्री ऑपरेटिव। कब लगाएंगे सर, प्री ऑपरेटिव लगाएंगे, क्योंकि ऑपरेशन के टाइम पे उसकी बीपी डाउन हो सकती है, हाइपोवोलेमिक शॉक हो सकता है।
अगर आप पेशेंट को सर्जरी के लिए लेके चले जाएंगे तो भाई सिंपल सी बात है, पहले ही उसकी बॉडी के अंदर फ्लूइड की कमी हो गई है और आप सर्जरी रूम में उसको ले जाएंगे तो हाइपोवोलेमिक शॉक हो सकता है, उस पेशेंट की बीपी डाउन हो सकती है। तो उससे पहले अपने को उसके अंदर फ्लूइड बढ़ाना है। तो सर हम क्या करेंगे, सर आईवी फ्लूइड देंगे प्री ऑपरेटिव, ऑपरेशन से पहले अपन क्या करेंगे सर आईवी फ्लूइड देंगे ताकि उसके अंदर रिहाइड्रेशन वाली कंडीशन हो जाए, डिहाइड्रेशन हट जाए, मतलब फ्लूइड प्रॉपर हो जाए ताकि हाइपोवोलेमिक शॉक ना हो और पेशेंट को हम वहां पे है वो अच्छे से उसकी सर्जरी कर सकें। चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन की अपन बात करते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है, क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, एक इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन। मैंने जब आपको ओबीजी स्टार्ट की थी रात को नौ बजे वाली क्लास के अंदर तो एक लाइन लिखाई थी, वो लाइन क्या थी कि वेजाइना जो होता है, वेजाइना जो होता है वो क्या होता है सर, फाइब्रोमस्कुलर कैनाल होती है, फाइब्रोमस्कुलर कैनाल या फिर आपकी मेम्ब्रेन होती है जो क्या करती है, कम्युनिकेशन चैनल। अरे मैंने लिखा था ना, कम्युनिकेशन चैनल का काम करती है, किस किस के बीच में sir, cervix plus vulva, cervix vulva के बीच में कम्युनिकेशन चैनल का काम करती है। तो क्वेश्चन में यही पूछा गया था कि एक फाइब्रोमस्कुलर मेम्ब्रेनस शीट पाई जाती है जो कम्युनिकेट करने का काम करती है यूट्राइन कैविटी को और वल्वा को। अरे चिल्लड़ सा क्वेश्चन था, लेकिन फिर भी mp nhm ने पूछ लिया, वेजाइना ही तो आएगा। अरे आपकी यूट्राइन कैविटी और वल्वा मतलब इंटरनल और एक्सटर्नल जेनिटल ऑर्गन को मिला के कौन रखता है, वो रखती है सर आपका वेजाइना। तो राइट आंसर क्या होगा, C is the right answer आपका यहां पे रहने वाला है। ओके, तो भाई आज की क्लास के अंदर इतनी बात करेंगे अपन, ठीक है। नेक्स्ट अपन नेक्स्ट क्लास के अंदर कंटिन्यू करेंगे। सभी बच्चे हैं वो एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना, बैच ज्वाइन कर लो। एक अच्छी तैयारी हो रही है, जिंदगी के अंदर ये मौके बार बार नहीं मिलते हैं। सक्सेस और सिलेक्शन अगर टाइम पे मिल जाता है तो पूरी जिंदगी मजे हो जाते हैं, अगर टाइम पे नहीं मिलता है तो पूरी जिंदगी डिप्रेशन में निकल जाती है। तो आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर लीजिएगा कि आपको पूरी लाइफ हंसी मजाक के साथ में, फैमिली के प्यार मोहब्बत के साथ में, घर वालों की नजरों को ऊपर करते हुए चलना है या फिर एक कमरे में बंद रह के निकालनी है, ये आपको डिसाइड करना है। तो सभी बच्चे एप्लीकेशन डाउनलोड करो और बैच ज्वाइन करो। कल फिर से मिलते हैं मॉर्निंग में सुबह दस बजे, जहां पे आपका CHO batch, full course, Rajasthan CHO, UP CHO, सभी बैचों की कम्युनिटी की जो क्लास है उसकी क्लास नंबर चार, पांच, छह और सात, चार क्लास पढ़ लेना। रात रात का टाइम है, मैं भी रात में पढ़ूंगा और क्वेश्चन बनाऊंगा, आप भी रात में पढ़ो। तो आपकी एक फीलिंग होनी चाहिए, एक अटैचमेंट होना चाहिए कि आपके सर आपके लिए चार घंटे की क्लास रात को पढ़ रहे हैं तो आप क्यों नहीं पढ़ सकते भाई, आप क्यों नहीं पढ़ सकते? सर हम पढ़ सकते हैं और सर हम सिलेक्शन लेके दिखाएंगे। और याद रखिएगा, जज्बा और जुनून कभी भी कम नहीं होना चाहिए। टारगेट लंबा रखो, सफलता एक दिन में नहीं मिलेगी। आज आपको समझ में नहीं आया कोई बात नहीं, वापस से कल उसको पढ़ो, फिर भी नहीं आया कोई बात नहीं, वापस से उसको पढ़ो। उसका जब तक पीछा मत छोड़ो जब तक वो समझ में नहीं आए।
समझ रहे हो ना? तो जब तक पीछा मत छोड़ो, वो बोलेंगे ना जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो जब तक तोड़ना नहीं है तब तक छोड़ना नहीं है, और जब तक अपना टारगेट कंप्लीट नहीं कर, अरे उसको रट लो यार, सामने रखो, जहां कहीं भी बैठे हो उस चीज को सामने रखो। कैसे याद नहीं होगी? होगी। अरे हम भी तो याद करते हैं, आप भी याद कर सकते हो। हमारा और आपका एक ही है, हम भी मिलियंस में से एक हैं, मैं भी मिलियंस में से एक हूं और आप भी मिलियंस में से एक ही हो। तो आप इस पृथ्वी पे हो, इस धरती पे हो, तो आप मिलियंस में से एक हो। आपके अंदर वो क्वालिटी है जो सब लोगों के अंदर है, बस आपको उस क्वालिटी को पहचानना है। और वो क्वालिटी जो है वो आज के टाइम पे यूट्यूबर्स ने उस क्वालिटी को है वो दबा दिया है। दबा कहां दिया है? ये बोल बोल के कि यूट्यूब से सिलेक्शन होता है, यूट्यूब से एमसीक्यू से, यूट्यूब से एमसीक्यू से। इस चीज को बोल बोल के बच्चों के माइंड के अंदर ये सेट कर दिया है कि आपके अंदर वो क्वालिटी है ही नहीं। अरे भाई, आप पहले ऑनलाइन नहीं हुआ करता था, ऑफलाइन सब बच्चे जाते थे। तो ऑफलाइन में जब आप जाते थे तो क्या पढ़ाते थे आपको? सर ऑफलाइन में जब भी हम जाते हैं तो हमें तो थ्योरी पढ़ाते हैं, एमसीक्यू कोई नहीं पढ़ाता है। तो भाई आप जब शुरुआत कर रहे हो, जब आपने स्टार्ट किया है, जब आपने ऑफलाइन में स्टार्ट किया थ्योरी के साथ में, तो भाई ऑनलाइन में थ्योरी के साथ क्यों स्टार्ट नहीं कर रहे हो? वो तो उल्टा सस्ता है आपका। ऑफलाइन में पच्चीस हजार रुपए देके थ्योरी पढ़ते हो, यहां पे पांच हजार रुपए में, तीन हजार रुपए में आप घर बैठे पढ़ रहे हो। वहां पे आपको लाखों रुपए आप खर्च करते हो छह महीने के अंदर, यहां पे आप तीन हजार रुपए खर्च कर रहे हैं, प्लस एक लाइब्रेरी तो ज्वाइन करनी है। तो जो आपके अंदर जो क्वालिटी है ना, उसको निकालो यार बाहर, उसको लोगों की वजह से दबा के मत रखो, उसको बाहर निकालो, लोगों के सामने रिप्रेजेंट करो उसको। आपका फ्रेंड आपके पास आया है, कोई भी टॉपिक पढ़ लो और उस टॉपिक को फिर आप अपने फ्रेंड को समझाओ, जबरदस्ती पकड़ के बिठा लो अपने पास कि भाई यार मेरे पास बैठ देख। वो भी सोचेगा कि यार ये इतना कहां से पढ़ने लग गया। पूछेगा आपसे, तीन बार पूछेगा कि भाई कहां से पढ़ रहा है, इतना नॉलेज कहां से आया। तो पकड़ के बिठा लो उसको अपने पास में। कहीं पे भी जा रहे हो, कॉलेज में जा रहे हो, कॉलेज का फ्रेंड मिल गया, उसको क्लासरूम के अंदर बिठा लो, अपने पास बिठा के उसको एक टॉपिक समझा दो। वही सोचेगा कि यार ये कहां से पढ़ रहा है, इसको इतना याद कैसे है। तो ये आपको करना पड़ेगा, खुद को ही करना पड़ेगा। हम आपको मोटिवेट कर सकते हैं, आपको नॉलेज दे सकते हैं, आपको गाइड कर सकते हैं, आपको कंटेंट अवेलेबल करवा सकते हैं, आपके प्रैक्टिस करवा सकते हैं, आपके टेस्ट करवा सकते हैं, हर एक चीज हम करवा सकते हैं। लेकिन जो आग है ना सिलेक्शन की, वो तो आपको ही पैदा करनी पड़ेगी, उसके लिए हम कुछ नहीं कर सकते। ठीक है, तो सभी बच्चे एप्लीकेशन डाउनलोड करो, ज्वाइन करो। लोगों की बात है, कहना है कहना तो कोई दिक्कत नहीं है। जिंदगी के अंदर बात उसी की होती है, बुराइयां उसी की होती है जो सही रास्ते पे चल रहा होता है। ये तो सुना होगा ना, आपके घर के अंदर चार पांच मेंबर है, उनमें से एक अच्छा कर रहा है, तो बाकी के पांच मेंबर में से एक अच्छा कर रहा है, तो टोटल चार मेंबर जो है वो क्या करेंगे, पूरे रात दिन उसी की बुराइयां करेंगे। क्यों करेंगे? क्योंकि वो सही रास्ते पे चल रहा है, वो सक्सेस हो रहा है। तो बुराइयां केवल उसी इंस्टीट्यूट की होती है और बुराइयां केवल उन्हीं टीचर्स की होती है और बुराइयां जो होती है केवल उन्हीं लोगों की होती है जो सक्सेस की राह पे चल रहे होते हैं। और आने वाले टाइम में अदर लोगों को डर रहता है कि यार ये क्या करने वाले हैं।
ऐसे ही डर आप अपने आसपास में बना के रखो, इतनी पढ़ाई करो, इतना जज्बा और जुनून लेके आओ कि उन सोचने पे मजबूर हो जाएं कि यार हमारा लड़का तो कुछ नहीं कर रहा, ये देखो कितनी मेहनत कर रहा है। ठीक है, तो ये सब कुछ आपको खुद को करना पड़ेगा, इसके लिए और कोई नहीं आने वाला दूसरा। Bye bye and good night to all, मिलते हैं कल वापस से। आग जलानी है, ऐसा नहीं है माचिस की छिल्ली लेकर लगा दो आग, ठीक है, वो उस आग की बात नहीं कर रहा हूं मैं, सिलेक्शन की आग होनी चाहिए। घर वालों के लिए, पेरेंट्स के लिए, मम्मी पापा के कम से कम सपने पूरे कर दो, खुद का तो छोड़ो यार, मम्मी पापा के सपने पूरे कर दो, बहुत है। चलो bye bye and take care to all. Application download करो, ज्वाइन कर लो जल्दी से, बिल्कुल फ्री माइंड होके पढ़ो। Bye bye, good night, see you.